सिर्फ और सिर्फ मेरी स्तवन मंजीरी के पाठ मात्र एक बार भी कर लेने से एक साथ जितनी समस्याएं चल रही हैं सबका तुम्हें समाधान मिलेगा। तुम्हारे व्यापार में जो बढ़ोतरी नहीं हो रही है वो भी बढ़ोतरी होनी शुरू हो जाएगी। इस गुरुवार को तुम खासकर सिर्फ और सिर्फ अपने नौकरी, अपने व्यापार के लिए ही मेरी सच्चरित्र पढ़कर प्रार्थना करना। किसी अन्य चीज़, किसी अन्य वस्तु, किसी अन्य रिश्ते नाते, किसी के लिए कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम्हारी जब ज़रूरत होगी तो लाकर खड़ा कर दूंगा। तो बस तुम उस पर विश्वास रखो और जो असलियत है, जो तुम्हें दिख रही है ना, उसे पहचानने की कोशिश करो। मैं जानता हूँ, मैं ये कहता भी हूँ कि जो भी गलत हो रहा है बस उन सबको माफ़ करके आगे बढ़ो। माफ़ ना भी कर सको तो कम से कम अपने हृदय से निकाल दो। पर कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें तुम ना माफ़ कर पा रहे हो और जब करने आते हो तो भूल जाते हो, क्योंकि वो वास्तविकता में फ़िलहाल माफ़ी के हकदार नहीं है। यदि उनके कर्म कुछ बदले, यदि कुछ अच्छाई उन्होंने करी, तो निश्चित ही मैं उन सबकी रक्षा करूंगा। पर यदि वो इसी तरह गलत करते रहेंगे तो फिर अपने कर्मों की सज़ा उन्हें खुद भुगतनी पड़ेगी और इसमें ना तुम ना मैं कुछ कर सकते हैं। तुम तो बस इतना जानो कि तुम बहुत भाग्यशाली हो और जिस घर में तुम्हारा जन्म हुआ है ना, वो लोग भी अत्यंत भाग्यशाली हैं, क्योंकि तुम हो वहाँ। तुम ईश्वर के बच्चे थे, ईश्वर के बच्चे हो और तुम्हारे कारण ही उनका भी सारा काम होता जा रहा है। कोई समझे या ना समझे, ये मैं देख पा रहा हूँ, ये मैं समझ रहा हूँ। तुम खुश रहो, मुस्कुराते रहो।